नमस्कार दोस्तों दोस्तों pcsacademy में मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। और दोस्तों आज की डेट में हम लोग अगला निबंध देखेंगे दिन का, और दूसरा निबंध जो है अभी शाम तक आपको आठ बजे तक मिल जाएगा। आज की डेट में दोस्तों प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना के बारे में बात करेंगे, इस पर एसे को देखेंगे, सारी चीज़ों को देखेंगे। और दोस्तों कल की डेट में निबंध नहीं आ पाए थे क्योंकि थोड़ा सा प्रदर्शन था तो वहीं मैं गया था, इसी वजह से नहीं आ पाए थे, ठीक है, क्योंकि वो भी कार्य बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी था। तो देखिए आज की डेट में जो निबंध है दोस्तों, निबंध की जहाँ तक बात करते हैं प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना, तो इसके लिए दोस्तों क्या है कि सबसे पहले तो आपको करना है कि कुछ सावधानियां हैं किसी भी निबंध को लिखने से पहले। जिस समय अब देखिए समय नहीं बचा है आप लोगों के पास में, और 18 तारीख आज हो गई है और तीन, तीन या चार दिन बचे हुए हैं, तीन चार दिन, 22 से आपका mains है तो तीन ही दिन बचे हुए हैं। तो आज की डेट से जो निबंध है, निबंध समाप्त कर दिए जाएंगे, ठीक है। आप लोग अच्छे से तैयारी को करिएगा। देखिए दो दिन बचेंगे तो दो दिन में जो चीज़ें हैं practice करिएगा आप, ठीक है। देखिए निबंध जो है, निबंध को लिखने से पहले जिस समय आप एग्ज़ाम हॉल में जाएं वहाँ पर 10 मिनट में आप फ्लो चार्ट ज़रूर बना लें। 10-10 मिनट देके आप तीनों निबंध को अच्छे से कर लीजिएगा। UPPCS mains और BEOMains के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इन चीज़ों को। BEOmains जिनका लगा है तो उनके लिए भी है कि अभी से आपको जितने भी निबंध दिए गए हैं तो उनको आप कंप्लीट करते चलिए। BEOmains के लिए और भी निबंध आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, ठीक है। निबंध की जहाँ तक बात करते हैं दोस्तों, प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना के बारे में चीज़ों को देखेंगे तो देखिए यह बहुत ही बेहतरीन योजना थी प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना, और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा यह इस योजना को राष्ट्र को समर्पित किया गया था। अब देखिए इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, यह योजना क्या है, इसकी विशेषताएं क्या हैं, इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी, इसकी पात्रता क्या है, तो इन सारे मुद्दों पर हम लोग अच्छे तरीके से बात करेंगे। अब देखिए किसी भी चीज़ के बारे में लिखने से पहले आपके पास उसके लिए मतलब कुछ पॉइंट्स होने चाहिए, ठीक है। तो वो अगर पॉइंट्स होते हैं तो आप अच्छे से लिख ले जाते हैं चीज़ों को। तो प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना की जहाँ तक बात करते हैं तो देखिए यह जो योजना है ये क्या है, एक पेंशन योजना है, मानधन योजना। किसके लिए है? यह लघु एवं सीमांत किसानों के लिए एक वृद्धावस्था पेंशन योजना है। ध्यान रखिएगा, यह पेंशन योजना कि मतलब पहले सरकार कुछ लगाएगी और किसान कुछ देंगे आपका 20 से 40 साल की एज में, और उनको 60 साल के बाद में पेंशन के रूप में तीन हज़ार रुपये मिलेंगे। सौ रुपये प्रतिमाह सरकार देगी, सौ रुपये प्रतिमाह किसान देगा, ठीक है। इसमें जमा करेगा, किसके माध्यम से करेगा? सी एस सीज जो होते हैं, कॉमन सर्विस सेंटर जो होते हैं, उनके माध्यम से। तो देखिए इसका उद्देश्य क्या है? उद्देश्य ये है कि किसानों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करना। जिस समय वृद्धावस्था में उनकी आय नहीं रहती, वो खाने पीने के लिए मोहताज हो जाते हैं, और अगर उनके घर में कोई है नहीं, जैसे लड़के लड़के नहीं हैं, तो उनकी सामाजिक स्थिति बहुत ही ज़्यादा दिक्कत करती है। अब अगर जैसे जो किसान हैं तो उनके यहाँ अगर कोई कमाने वाला है, उनके लड़के हैं, बच्चे हैं, अगर कमाने वाले हैं तो उनकी स्थिति सही रहती है, नहीं तो उनकी स्थिति बहुत ज़्यादा दिक्कत में आ जाती है। तो इसी के लिए प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना को लाया गया है। और क्या है कि जैसे जो किसान हैं, किसानों के लिए जब वृद्धावस्था की अवस्था में जब पहुँचते हैं तो उस समय उनके पास बचत का कोई जरिया नहीं रहता, बचत नहीं रहती, तो बचत में जो पहले से कमी हुई होती है उसी कमी को पूरा करना होता है। वृद्धावस्था में इनको सुरक्षा प्रदान करना आर्थिक रूप से, कि आर्थिक रूप से यह सक्षम रह सकें, अपने जीवन को अच्छे से चला सकें, इनका जीवन यापन हो सके अच्छे से, तो इसी के लिए प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना लाई गई है। अब देखिए विशेषताएं क्या हैं, इसकी विशेषताओं को आप देखिए कि आखिर योजना, इस योजना के विशेषताएं, प्रावधान या जो भी चीज़ें हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में एक एक करके बात करेंगे। कि जैसे देखिए इसमें चालीस अठारह से चालीस वर्ष के किसानों को स्वैच्छिक अंशदान आधारित योजना है। स्वैच्छिक का मतलब यह है कि देखिए आपकी इच्छा करती है तो आप इस योजना को अपनाएं, इसमें पैसे डालें स्टार्टिंग में और बाद में तीन हज़ार रुपये प्रतिमाह आप पेंशन लें, और नहीं आपको इच्छा करती तो मत करिए। तो इस तरीके से 18 से 40 वर्ष के बीच में आपको प्रतिमाह सौ सौ रुपये डालने हैं, ठीक है। 60 वर्ष के बाद तीन हज़ार रुपये आपकी मासिक पेंशन बन जाएगी। पेंशन निधि क्या है? पेंशन निधि का जो रेगुलेशन है वो एल आई सी करेगी। इसका प्रबंधन जो है, कोष का प्रबंधन जो है पेंशन निधि, इसमें सौ रुपये प्रति माह किसान देगा, सौ रुपये सरकार देगी। और भारतीय जीवन बीमा निगम जो है एल आई सी, इसका प्रबंधन कार्य देखेगा। कोई भी जैसे भुगतान जो होगा, पैसा लेना और प्लस पैसा देना, दोनों के दोनों कार्य जो हैं वो आपके जो एल आई सी है उसके द्वारा देखा जाएगा। एल आई सी को ही शिकायत निवारण तंत्र के रूप में भी रखा गया है, ठीक है। तो इसमें देखिए जो 18 से 40 वर्ष की आयु के किसानों को यह स्वैच्छिक अंशदान योजना है।
इसमें देखिए कोई कंपलसरी नहीं है कि प्रत्येक किसान को ये लेना ही है, ये भी है। अब देखिए दो स्थितियां हैं। यदि जैसे मान लीजिए कोई किसान है, ठीक है, अब कोई किसान है उसको क्या करना है कि आ, उसकी मृत्यु हो जाती है और वह 40 साल नहीं पूरा करता, 40 साल से पहले अगर किसान की मृत्यु हो जाती है, ठीक है, इन केस ऐसी परिस्थिति अगर आती है, जैसे मान लीजिए 29 साल या 30 साल में मृत्यु हो जाती है, उसने 10-12 साल पैसा जमा किया, तो उसका जो पत्नी, भाई या जो भी रिलेटिव है, जो घर का सदस्य है, वह बाकी के बचे हुए दिन सौ सौ रुपये जमा करके उस योजना का लाभ उठा सकता है। एक तो ये बात रही कि 40 साल पूरा करने से पहले मृत्यु हो जाती है। एक कंडीशन ये बनती है कि जो 60 साल है, 60 साल किसान ने पूरा कर लिया, किसान को पेंशन मिलने लगी, प्रत्येक वर्ष तीन, प्रत्येक महीना तीन हजार रुपये उसको मिलने लगे। अब छाछठवें साल उस किसान की मृत्यु हो जाती है, तो किसान मतलब चाहे उसकी पत्नी हो या पति हो, अगर पत्नी की मृत्यु हुई तो पति को मिलेगा, पति की मृत्यु हुई तो पत्नी को मिलेगा। और इन केस अगर दोनों की मृत्यु हो जाती है तो वह पैसा जो है पेंशन निधि जो बनाई गई थी एलआईसी के द्वारा, तो उसी में वापस हो जाएगा। तो ये विशेषताएं हैं इस किस प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना की, ठीक है। और क्या चीज़ें हैं कि जैसे इसमें पात्रता की कुछ बातें हैं, तो इसमें कौन से व्यक्ति शामिल हैं, कौन से व्यक्ति नहीं शामिल हैं, इन चीज़ों को भी अब देख लीजिए कि जैसे देखिए 18 से 40 वर्ष के किसान ही इसमें शामिल हो सकते हैं। सीमांत किसान मिनिमम जिनके पास में 2 हेक्टेयर की भूमि है, एलिजिबिलिटी रखी गई है कि 2 हेक्टेयर की भूमि होनी चाहिए किसान के पास में, तो वह इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। और कौन-कौन से ऐसे किसान हैं जिनको शामिल नहीं किया गया है, तो देखिए ऐसे किसान जो राष्ट्रीय पेंशन योजना के अंतर्गत आते हैं इस योजना में शामिल नहीं किए जाएंगे। जो किसान कर्मचारी राज्य बीमा निगम के अंतर्गत जिनका बीमा है वो किसान भी इसमें शामिल नहीं हो सकते। और प्रधानमंत्री सम, श्रम योगी मानधन योजना के अंतर्गत जो किसान आते हैं, जो लाभार्थी हैं, वो भी किसान मानधन योजना के अंतर्गत नहीं आएंगे। इनको एक्सक्लूड किया गया है, इनको हटाया गया है, इनको शामिल नहीं किया गया है। देखिए भुगतान की की जहाँ तक बात की जाती है तो पैसे का भुगतान जो है सामान्य सेवा केंद्र जो सी एस सीज होते हैं तो इनके माध्यम से भुगतान कर सकते हैं किसान। जैसे सामान्य सेवा केंद्र जो होते हैं तो हर जगह ग्रामीण क्षेत्रों में होते हैं, ठीक है।
तो इनमें जाकर किसान अपनी जो पैसा है वो आसानी से जमा कर सकते हैं, जिससे उनको कोई किसी भी प्रकार से दिक्कत ना हो। और देखिए एलआईसी को इसमें शिकायत निवारण तंत्र के रूप में बनाया गया है कि जैसे इस योजना से संबंधित या किसी भी प्रकार की कोई शिकायत करनी है तो एलआईसी में जाकर आप इन चीज़ों पर शिकायत कर सकते हैं। और चीज़ है, एक और बात है इसमें, मुख्य बात है कि जो किसान मानधन योजना है, तो किसान मानधन योजना की निगरानी समय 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 पर निगरानी की जाएगी, समीक्षा की जाएगी और अगर ज़रूरत पड़ी तो इसमें संशोधन भी किया जाएगा। तो इसके लिए देखिए सचिवों की एक अधिकार प्राप्त समिति का गठन भी होगा। वही समिति इस योजना की निगरानी करेगी, समीक्षा करेगी और जरूरत पड़ी तो संशोधन करेगी। अब अगली चीज़ है कि आखिर इस योजना को लाने की आखिर आवश्यकता क्या पड़ी। भाई लाभार्थी लाभ क्या है, जो सारी चीज़ें हैं उन उन चीज़ों पर हम लोगों ने बात करी। अब आखिर आवश्यकता क्यों पड़ी, कौन-कौन सी समस्याएँ हैं जिनकी वजह से दिक्कत है और उसी दिक्कतों को पूरा करने के लिए इस योजना को सामाजिक जो प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना है इसको लाया गया है। तो अब देखिए कृषि का अर्थव्यवस्था में योगदान, अभी आप लोगों ने देखा भी होगा कि हमारे देश की जीडीपी माइनस तेईस दशमलव नौ प्रतिशत पहुंची, लेकिन एग्रीकल्चर सेक्टर की थ्री तीन दशमलव के आसपास रही, वो भी पॉजिटिव में। आप सोच कर देखिए, कोरोना और वैश्विक अर्थव्यवस्था के रूप में महा जो मंदी आई, किसी चीज का भी प्रभाव हमारे कृषि क्षेत्र पर नहीं पड़ा और कृषि का जो योगदान है वो अर्थव्यवस्था में अच्छा खासा है, ठीक है, लेकिन अभी पर्याप्त मात्रा में इसका प्रतिनिधित्व तो नहीं है इस क्षेत्र का। तो कृषि का अर्थव्यवस्था में योगदान अच्छा, अच्छा है, इसीलिए जो किसान लोग वर्ग है, किसानों की सामाजिक स्थिति को सुदृढ़ करने के लिए इस योजना को लाया गया है। भारत में जैसे देखिए लघु जोत आकार के जो भारतीय जोत हैं उनकी विशेषता है, ठीक है, लघु जोत हमारे यहाँ लघु एवं सीमांत कृषक बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। और ओवरऑल किसानों में कहें, ओवरऑल किसानों में कहें तो हमारे यहाँ लघु सीमांत किसान जो हैं लगभग छियासी दशमलव दो प्रतिशत हैं। और इसमें क्या है कि जो किसान हैं उनके पास जो भूमि स्वामित्व है लगभग सैंतालीस दशमलव तीन प्रतिशत है।
और जो प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना है, इसको लाने के लिए क्या आवश्यकता पड़ी कि जैसे परिवार की भरण पोषण जो है अच्छे से पालन पोषण अच्छे से हो सके, परिवार की जो एक सामाजिक स्थिति है वो अच्छी बनी रहे, इसी के लिए प्रधान प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना को लाया गया है। अब देखिए, किसानों के साथ में समय समय पर संकट आते रहते हैं कि जैसे आ, किसानों की फसल बर्बाद हो जाती है, जो प्राकृतिक आपदाएं होती हैं वो बाढ़ है, सूखा है और कभी-कभी आग लग जाती है, तो ये बहुत सारी समस्याएं हैं। ठीक है, ऋणग्रस्तता, कृषि संकट बहुत सारे हैं कि जैसे ऋणग्रस्तता इसमें भी आता है कि भाई ये जो किसान हैं, किसान हमेशा ऋण में दबे रहते हैं, तो इसकी वजह इन चीज़ों से उबरने के लिए भी यह काफ़ी सहायक होगी। फसल की विफलता, फसल की विफलता का मतलब एक फसल खराब हो जाती है और जो फसल हुई भी उसका मूल्य उचित नहीं मिल पाता है, तो ये भी एक बहुत बड़ी समस्या बनती है आकर। तो इसी के लिए सामाजिक सुरक्षा के रूप में जो किसान मानधन योजना है इसको लाया गया है। अब आगे की चीज़ों को देखते हैं कि जैसे हमारे यहाँ किसानों को औपचारिक ऋण की कमी है, कि जैसे उनको औपचारिक जो ऋण दिया जाता है तो उस उनको मिल नहीं पाता, जिसकी वजह से फसल का ख़राब हो जाती है। और जो साहूकारों से भाई औपचारिक ऋण मिल नहीं पाता तो किसान लोग साहूकारों के पास में जाते हैं, अनौपचारिक ऋण लेते हैं जाके। तो साहूकार उनका क्या करते हैं, साहूकार समय समय पर जो गरीब किसान हैं उनका शोषण भी करते हैं, उच्च रेट पर उनको ऋण दिया जाता है, पैसे दिए जाते हैं। और क्या है, अगली चीज़ है कि जैसे फसल बीमा योजनाओं की प्रभावकारिता कम है, कि जैसे हमारे यहाँ प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना चलाई गई, लेकिन प्रभाव का जितनी भी योजनाएं हैं उनकी प्रभावकारिता उतनी अच्छी नहीं है। वर्तमान में अगर ओवरऑल में कहें तो फसल बीमा योजनाओं की जो कवर है, योजनाओं में शामिल व्यक्ति हैं, जो किसान हैं, वो लगभग 35% ही हैं। आप सोच के देखिए कितना बड़ा वर्ग किसानों का अभी भी जो फसल से संबंधित, फसल बीमा योजनाओं से संबंधित अभी बहुत से लोग वंचित हैं इससे। और क्यों वंचित हैं? वंचित इसलिए हैं क्योंकि जो योजनाएं हैं वो भ्रष्टाचार में डूब चुकी हैं, उनका क्रियान्वयन ठीक नहीं है, शासन प्रशासन इन पर ध्यान नहीं देता, समय समय पर ऑडिटिंग नहीं होती, जिसकी वजह से इनकी प्रभावकारिता कम हो जाती है। और क्या है, हमारे यहाँ बैंकिंग क्षेत्र, जो बैंकिंग व्यवस्था है उसमें उदासीनता है। एक तो सबसे पहले किसानों को जल्दी ऋण नहीं मिलेगा, ठीक है, कठोर नियम कानून बताए जाएंगे, फिर उसके बाद में किसानों को ऋण लेने जाते हैं तो सबसे पहले उनको घूस देनी पड़ती है। सोच के देखिए, किसानों का कोई महत्व ही नहीं रह गया एक तरीके से, जबकि देश की रीढ़ की हड्डी माने जाते हैं लोग।
देश को देखिए, पैसा ही सब कुछ नहीं, आप सोच के देखिए सभी लोग कृषि क्षेत्र की उपेक्षा कर दें तो कल की डेट में अनाज कहाँ कहाँ से आएगा? आप इंपोर्ट करेंगे, कितना इंपोर्ट करेंगे? जो हमारे यहाँ इतनी बड़ी जनसंख्या है उसकी पूर्ति के लिए कहीं ना कहीं अच्छी खासी मात्रा में जो फूड है और जो फसल है, फसल उत्पादन देश का, देश में जो उत्पादन होता है उसी से उनकी पूर्ति होती है। भाई इंपोर्ट किया हुआ सामान हर आदमी नहीं खा सकता, भाई उच्च वर्ग के लोग खा सकते हैं इंपोर्टेड सामान, लेकिन क्या गरीब तबके का इंसान ऐसा कर सकता है? नहीं करेगा। तो उसके जो हमारे यहाँ किसानों को महत्व नहीं दिया जाता, तो इसी में किसानों को महत्व देने के लिए प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना लाई गई है। और अंत में, अंत में क्या करना है? अंत में आप लोगों को निष्कर्ष देना है कि किसानों को वित्तीय मदद देनी चाहिए, प्रत्यक्ष रूप से उनको पैसे से मदद देनी चाहिए, उनके साथ में ऋण माफ़ी होनी चाहिए कि जैसे कोई ऋण लिया है अगर नहीं चुका पा रहे तो उनको माफ़ कर देना चाहिए। और समय समय पर आ, सरकार करती भी रहती है। कृषि में जो समस्याएं हैं उनमें सुधार करना चाहिए, जिन जिनसे उनकी आर्थिक स्थिति बेहतर हो सके और जिससे किसानों का जीवन स्तर भी अच्छा हो सके। तो ये ओवरऑल में सारी बातों को आप बताते हुए इस निबंध को आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से लिखना। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अभी शाम तक आप लोगों को आज अंतिम वीडियो जो है आपको निबंध का मिल जाएगा। दो दिन बचेंगे, जैसे 19, 20 और 21, तीन दिन बचेंगे। 22 से आपका पेपर है। तीन दिन में आपको जितना मटेरियल जो भी चीज़ें दी गई हैं उसको आप बेहतर तरीके से पढ़ने का प्रयास करिएगा, ठीक है। तो अच्छे से आप प्रैक्टिस करते रहिएगा। Thank you.